बश्कार दोस्तों दोस्तों आज के इस ने अपसोड में मैं आप सभी का स्वागत करता हूँ दोस्तों सबसे पहले मैं आप सबसे कहां चाहता हूँ कि आपके बेशुमार प्यार और मुहबबत के लिए मैं आप सभी का तह दिल से शुक्रिया करना चाहता हूँ क्योंकि दोस्तो यह सब आपका ही प्यार है जिसने आज हमारे चैनल को इतनी कम समय में इतनी काम्याबी दी है दोस्तो आप हमारे साथ यूही बने रहें हम आपको वादा करते हैं दोस्तो हम यूही आपके लिए एक से एक बहतरी नुश्क cathedral लेकर आते रहेंगे जिसकी मदद से आप अपने जीवन में एक नया बरिवर्तन लेके आ सकते हैं दोस्तों यह मेरा तेह दिल से वादा है मैं अपने जी जान लगा दूँगा आपके एक सुखी और एक स्वस्थ जीवन के लिए तो दोस्तों आज हम डिरेक्ट आते हैं अपने जुश्क कितरा मिटा देंगे जी हां दोस्तों कहने सुनने में यह बहुत अजीव लगता है लेकिन दोस्तों पेट की चर्वी नजाने कितने लोग को परिशान करती है आज उन सभी को लिए यह मेरी वीडियो समर्पित है जिसकी मदद से वह अपनी चर्वी को मिलकुल मिटा सकते है दोस्तों यह बहुत ही आजमायवन उसका है और मात्र शिर्फ पंद्रा दिन में ही यह जादू ही असर करेगा और आपका मोटापा मिलकुल कम हो जाएगा दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले मैं आप सबसे बोला चाता हूँ कि अगर आपने अब तक हमारा यूटूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे प्लीज नीचे जाके लाल बटन को दबाकर अभी के अभी सब्सक्राइब कर लिजी क्योंकि यहाँ पर हम आ के अबल सिर्फ मसाले के रूप में होता है और बलकि चोटी मुटी पेट की बिमारी भी कभी कबार लोग ले लेते हैं लेकिन इसका सेवन अनियमित होता है कभी कबार ये कटते हैं तो दोस्तों खाने खाना खाने के बाद हाजमा बहदर बनाना हो तो इसका चूरन बना कर तो लोगो जानते हैं कि अजवाइन का पानी रोज शुबा खाली पेट पीने से मोटापा छट से यानि एक्दम नेचनल तौर पर एकदम कम हो जाता है जियां दूस्तो तों मोटापा कम करने के लिए अकसर लोग गरम पानी और निम्बू पीते हैं जिससे शरीर के विशहले ततोव भाहर आते हैं ना ention के वजन कम होता है जिहां दूस्तों यह बहुत कम लोगों को पता होता है जिसे और अज्वाईन का आपको बहुत शांदार मिलेंगे और बिना किसी आपको रुकावट के आप महसूस करेंगे तो दोस्तों हम अपनी देखते हैं कि हमें अजवाइन का पानी आखिर बनाना कैसे हैं दोस्तों सबसे पहले इसे त्यार करने के सही विदी दोस्तों आपको करीब 50 ग्राम दूरत है उसे आपसे जितना आपका वजन है उसको मदिंजर रखते हुए लेकिन दोस्तों 50 ग्राम आप मिल्कुल लीजिए क्योंकि 50 ग्राम सबसे ज्यादा बेनिफिट देगी आपको तो इसके अंदर करें आपको एक ग्लास पानी राद भर भीगे रहने देना है यानि आपको करीब एक ग्लास पानी में अजवाइन डाल कर राद भर भीगने के लिए छोड़ देजे और फिर सुबह इसको चान लेजे बेर सामने जो भी पानी रखा है दो तो यह अजवाइन का राद भर का रखावा पानी है अब मैं दिखाता हूँ हमों करना क्या है इस पान दखन पानी को आपको ऊप्योंग करना है जी था झाने में राद कौरने है दोस्तो और एक चमास शहलं और पीना है जीओ हाँ दोस्तो तो एक कंध वैक्चल चहन करल लीजे मैं आपको दिखाता हूँ कैसे यहां दोस्तों देखिए एक चम्मज आपको शेहद मिलानी है इसके अंदर शेहद आप अच्छी क्वाइटी का ले एक चम्मज शेहद दोस्तों यह बहुत यह शांदार और बहुत यह गुंकारी पानी है जिसकी मतदसे ना जाने कितने लोगों ने फाइल उठा चुका है आ आपको इस पाने को इशकन शेहद को अच्छे से मिला लीजिए दोस्तों यह आप चाहें तो अजवाइन को धूप में सुका कर फिट से इस्तमाल कर सकते हैं अगल दिन के लिए जो गीली अजवाइन जो मैंने दिखाई थे आपको छन्ली के अंदर आप इसे अगले दिन के लिए एक बार फिर्स वागर सकते हैं लेकि सुखा लीजिएगा ऐसा आप सिर्फ तीन बार के बार इस अजवाइन के अंदर जो प्रॉपर्टी होती हैं बिल्कुल कम हो जाएंगी और वो बिल्कुल खतम हो जाएंगी तो दोस्तों यह पानी जब तियार हो जाए आपको इ दिन तक आपको कभी कुछ दर्वटनी महसूस नहीं होगी वैसे तो इसका असर पंदर दिन में दिखने लगता ही है लेकिन अधिक परिणाम के लिए 45 दिन बिल्कुल प्रमनिंट इलाज हो जाता है इसके मदद से आपका वजन कम होगा और आपके शरीर पर जितने भी अध तो आपका वजन इसी तरह कम होता रहेगा और आपको इसका विशुमार फायता मिलता रहेगा दोस्तो अच्छा रिजल्ट पानी के लिए कुछ जबूरी बाते का पालंग करें जो मैं बताना चाहता हूँ आपको दोस्तो चावल खाना पूरी तरह छोड़ दें दूसरा र बिल्कुल जंक फूट करलाते हैं और जिसकी वज़ा से आपका वजन बढ़ता ही है दोस्तो भूजन करने के एक घंटे तक बिल्कुल पानी ना पिए दोस्तो यह कुछ बात हैं अगर आप बिल्कुल अपने जीवन में लेके आ जाएंगे और इस ज्रिंग को पीना है और जिसकी मदद से आप अपना वजन ला सकते हैं और एक कमाल का एहसास कर सकते हैं हलके पन का जिहां दोस्तों दोस्तों आप इस नुश्क को इस्तमाल कीजिए और आप अपने अपने एक्स्पिरिंस हमें कमेंट के माध्यम से जरूर दीजिए अपने फ्रेंट्स और ल अपना वजन कम करें और हमें अपना कमेंट जलूर दीचे अब दोस्तों हम जल्द मिलते हैं अपने अगली वीडियो के साथ तब तक के लिए नमस्कार